दिल्ली के शाहदरा जोन में बुधवार शाम एक मनचले ने मोमो की चटनी को लेकर हुए विवाद में ग्राहक के चेहरे पर चाकू चला दिया, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर लिया और उसकी तलाश शुरू कर दी है। जानते हैं क्या है पूरी घटना। नमस्कार, मैं अमरदीप और आप देख रहे हैं Vibes of India.
Before we continue, make sure to subscribe to our channel and hit the bell icon for notification.
घायल शख्स की पहचान 34 वर्षीय कुमार संदीप के रूप में हुई है, जो शाहदरा के भोलानाथ नगर में मोबाइल एक्सेसरीज बनाने का छोटा कारखाना चलाते हैं। बुधवार शाम को विश्वास नगर के पास भीखम सिंह कॉलोनी में सड़क किनारे लगी मोमो की ठेली पर खाना खाने गए थे। आरोप है कि वहां कम चटनी देने पर दोनों के बीच बहस हो गई, जिसने हिंसक रूप ले लिया। पुलिस का कहना है कि आरोपी विकास ने नाराज होकर अपनी ठेली से चाकू निकाला और कुमार संदीप पर हमला कर दिया। इस हमले में संदीप के चेहरे पर दो छुरा घाव आए हैं। आरोपी घटना के बाद मौके से फरार हो गया है। शाहदरा के डीसीपी रोहित मीणा ने बताया, हमें बुधवार शाम को सूचना मिली थी कि फर्श बाजार थाने के पास एक शख्स पर चाकू से हमला हुआ है। मौके पर पहुंची पुलिस टीम को पता चला कि संदीप गंभीर रूप से घायल हो गए हैं और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। संदीप के बयान के आधार पर पुलिस का कहना है कि वो आरोपी विकास को जानते थे और अक्सर उसकी मोमो की ठेली से खाना खाते थे। बुधवार को जब वो अकेले वहां गए तो उन्होंने प्लेट में कम चटनी होने की शिकायत की। संदीप का आरोप है कि मैंने विकास से ज़्यादा लाल चटनी मांगी थी, लेकिन वो गुस्सा हो गया। मैंने उससे केवल दो तीन बार ही मंगवाई थी। वो चिल्लाने लगा कि उसके पास ज़्यादा चटनी नहीं है और मुझसे झगड़ने लगा। उसने मुझे गाली दी और धक्का भी दिया। जब मैंने उसे जवाब दिया तो उसने ठेले से चाकू निकाला और मुझ पर हमला कर दिया। पुलिस का कहना है कि हमले के बाद विकास घबराकर वहां से भाग गया और अब तक वो फरार है। हालांकि वो उसके ठिकाने का पता लगाने की कोशिश कर रही है। बता दें कि संदीप की हालत स्थिर है, लेकिन उनका इलाज अभी जारी है। इस घटना से दिल्ली में एक बार फिर से सड़क छाप गुंडागर्दी का मुद्दा उठ गया है। पुलिस पर दबाव है कि जल्द से जल्द आरोपी को गिरफ्तार किया जाए। आपकी क्या प्रतिक्रिया इस वीडियो पे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।